दोस्तों, अभी गवर्नमेंट के द्वारा इंडियन post office की जो सर्विसेज है उस पर काफ़ी ज़्यादा ध्यान दिया जा रहा है। इसकी जो सर्विसेज है उन सभी सर्विसेज को काफ़ी एक्टिव किया जा रहा है, क्योंकि अभी मैं बात करूं तो यहाँ पर इंडियन post office की तरफ से जो इंडियन post office की सीएसपी है इसके लिए भी आवेदन किए जा रहे हैं। और साथ ही साथ यहाँ पर जो आधार कार्ड में ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर लिंक करने की सर्विस है जो कि यहाँ की postman door to door service भी चालू की गई है। और साथ ही साथ जो इंडियन post office के सेविंग अकाउंट है वो भी काफ़ी डिजिटल हो चुके हैं। अब इन अकाउंट के थ्रू भी आप ऑनलाइन लेन देन आसानी से कर सकते हैं। तो दोस्तों, अभी रिसेंटली में यहाँ पर इंडियन post office की जो ऑफिशियल पोर्टल है इस पर एक Retail Id Registration भी चालू कर दिया गया है। अब आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आकर ऑनलाइन ही रिटेल आईडी के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। जब आप इस आईडी के लिए रजिस्ट्रेशन कर लोगे तो इसी आईडी के थ्रू आप ऑनलाइन अकाउंट ओपन कर सकते हैं और साथ ही साथ यहाँ पर आधार कार्ड की सर्विसेज भी आप ले सकते हैं। अगर इस रिटेल आईडी के थ्रू आप अच्छा वर्क करते हैं तो इस रिटेल आईडी के थ्रू ही आप इंडियन post office की सीएसपी भी ले सकते हैं और साथ ही साथ इस रिटेल आईडी के थ्रू भी आप आधार कार्ड का काम भी यहाँ से ले सकते हैं। तो दोस्तों, अभी ये रिसेंटली में नई अपडेट आई हुई है, तो चलते हैं दोस्तों अपने लैपटॉप की स्क्रीन की तरफ और आपको मैं complete process step by step करके बताता हूं कि आप किस प्रकार इस रिटेल आईडी के लिए ऑनलाइन आवेदन करोगे और किस प्रकार इस रिटेल आईडी का यूजर आईडी और पासवर्ड लेकर इस आईडी को आप लॉगिन करके आप कौन-कौन सी सर्विस इस आईडी के थ्रू आप कस्टमर को दे सकते हैं, कौन-कौन सी सर्विस आपको देखने को मिल जाएगी। दोस्तों, आपको यहाँ पर आधार कार्ड की सर्विस भी देखने को मिल जाएगी, जिसके अंदर आप नया आधार कार्ड न्यू एनरोलमेंट कर सकते हैं, आधार कार्ड अपडेट का काम भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो दोस्तों, आप video में लगातार बने रहे और video पसंद आई तो video को एक लाइक करना और चैनल पर पहली बार विजिट करे हो तो चैनल को दोस्तों जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए दोस्तों, video शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इंडियन post office की रिटेल आईडी लेने के लिए सबसे पहले आपको इंडियन post office की इस ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है। इस वेबसाइट का लिंक इस video के डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल दिया है। आप जैसे लिंक पर क्लिक करोगे तो आप भी इस वेबसाइट पर रीडायरेक्ट हो जाओगे। यहाँ पर आने के बाद में आपको कुछ इंटरफेस इस प्रकार से दिखाई दे जाएगा। इसके बाद में आप ऊपर कॉर्नर में देखोगे तो अभी रिसेंटली में यहाँ पर दो लिंक जोड़े गए हैं, साइन इन एंड रजिस्टर का। तो सिंपली आपको सबसे पहले रजिस्ट्रेशन के बटन पर क्लिक करना है। आप जैसे रजिस्ट्रेशन के बटन पर क्लिक करोगे तो आपके सामने दो ऑप्शन आ जाएंगे, रिटेल एंड कॉर्पोरेट। सिंपली आपको जो फर्स्ट वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है रिटेल वाला, तो सिंपली आप रिटेल वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। आप जैसे रिटेल वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो आप यहाँ पर देखोगे आपके सामने रिटेलर आईडी बनाने का एक कंप्लीट फॉर्म खुलकर आ चुका है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन your account. तो इस फॉर्म को सबसे पहले आपको स्टेप बाय स्टेप करके कंप्लीटली फिल करना है। तो चलिए दोस्तों, इस फॉर्म को हम स्टेप बाय स्टेप करके सबसे पहले आपको फिल करके दिखाते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है यूजर आईडी। तो आपको अपनी एक यूजर आईडी बना लेनी है। यूजर आईडी आप यहाँ पर फर्स्ट अक्षर कैपिटल होना चाहिए और उसके बाद में कुछ स्मॉल्स के साथ में कुछ स्पेशल कैप्चर वगैरह होना चाहिए। जैसा कि आप यहाँ पर मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से आपको अपना जो यूजर आईडी है वो यहाँ पर बना लेना है।
और ये बनाने के बाद में आप यहाँ पर देख सकते हैं चेक एबिलिटी का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। सिंपली आपको इसी पर क्लिक करना है। अगर आपकी यूज़र आईडी अवेलेबल रहेगी और सही रहेगी तो आप यहाँ पर देख सकते हैं this user available लिखा हुआ आ जाएगा। इसके बाद में आपका जो भी फर्स्ट नेम है वो फर्स्ट नेम आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। सबसे पहले आपको अपना टाइटल यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है और इसके बाद में आपका जो भी नेम है वो फर्स्ट नेम आपको यहाँ पर इस सेक्शन में फिल करना है। इसके बाद में आपका जो भी लास्ट नेम है वो लास्ट नेम यहाँ पर फिल करना है। इसके बाद में आपको यहाँ से एक क्वेश्चन सेलेक्ट कर लेना है और क्वेश्चन सेलेक्ट करने के बाद में उस क्वेश्चन का आपको यहाँ पर आंसर फिल कर देना है, ताकि भविष्य में आप कभी भी अगर अपना यूज़र नेम और पासवर्ड भूल जाते हैं तो ये क्वेश्चन आपका यूज़र नेम और पासवर्ड रिकवर करवाने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। इसके बाद में आपका जो भी करंट एड्रेस है वो कम्प्लीटली करंट एड्रेस आपको यहाँ पर फिल कर देना है। आपका जो भी सिटीज़न है india से है तो india ऑटोमेटिकली यहाँ पर सेलेक्ट हुआ आ जाएगा। इसके बाद में आपका जो भी स्टेट है वो स्टेट आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर देना है। आपकी जो भी डिस्ट्रिक्ट है वो डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर देना है। इसके बाद में आपका जो भी पिन कोड है वो पिन कोड आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर देना है। पिन कोड डालने के बाद में आपकी जो भी ईमेल आईडी है वो ईमेल आईडी आपको यहाँ पर फिल करना है। दोस्तों ध्यान रहे आपकी जो भी ईमेल आईडी है वो वर्किंग ईमेल आईडी होनी चाहिए और आपके जो भी मोबाइल नंबर है वो मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर फिल करना है। आपके मोबाइल नंबर भी बिल्कुल वर्किंग होने चाहिए। इसके बाद में ये कैप्चर कोड आपको दिखाई दे रहे हैं, ये कैप्चर कोड आपको यहाँ पर फिल करना है एंड इनकी टर्म्स एंड कंडीशन पर क्लिक करके रजिस्ट्रेशन के बटन पर क्लिक करना है। तो दोस्तों आप जैसे ही सारी चीजें फिल करके रजिस्ट्रेशन के बटन पर क्लिक करोगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ आ चुका है। यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं registration complete, your account have been successful create. आपकी जो भी यूजर आईडी है वो यूजर आईडी आपको यहाँ पर दिखाई दी गई है और साथ में लिखा हुआ है this account link with a time password have been sent your registered email address, click your URL active your account. यानी कि आपका जो भी यहाँ पर अकाउंट है वो सक्सेसफुल तरीके से यहाँ पर बन चुका है और आपने जो भी यूजर नेम बनाया था वो यूजर नेम आपको यहाँ पर दिखाई दे दिया है और आपने जो भी ईमेल आईडी डाली थी उस ईमेल आईडी पर एक लिंक सेंड किया गया है। उस लिंक पर क्लिक करके आपको अपनी ईमेल आईडी को वेरीफाई करना है और आपकी ईमेल आईडी पर ही पासवर्ड सेंड कर दिए गए हैं। तो चलिए हमने जो भी ईमेल आईडी फिल की थी वो ईमेल आईडी चेक करते हैं। दोस्तों कुछ इस प्रकार की मेल आपकी ईमेल आईडी पर आपको मिल जाएगी। तो यहाँ पर जो लिंक दिखाई दे रहा है इस लिंक पर क्लिक करके आपको अपने अकाउंट को एक्टिव कर लेना है और इसी ईमेल में आपका पासवर्ड आपको देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों अब आपको अपने अकाउंट को यहाँ पर लॉगिन करना है। तो अकाउंट को लॉगिन करने के लिए जैसा कि आप यहाँ पर ऊपर देख सकते हैं साइन इन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है एंड यूजर पर आपको क्लिक करना है। आप जैसे sign in and register user पर क्लिक करोगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर दिखाई देगा होगा यूजर नेम आईडी। तो आपको जो भी यूजर नेम आईडी आपने बनाई थी वो यूजर नेम आईडी आपको यहाँ पर फिल करना है। इसके बाद में आपकी ईमेल आईडी पर जो आपको पासवर्ड मिले हैं वो पासवर्ड आपको यहाँ पर फिल करके साइन इन के बटन पर क्लिक करना है। तो दोस्तों आप पासवर्ड फिल करके जैसे ही साइन इन के बटन पर क्लिक करोगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं सबसे पहले आपको अपने पासवर्ड को यहाँ पर फॉरगेट करना पड़ेगा, चेंज करना पड़ेगा, नए पासवर्ड आपको बनाने पड़ेंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपने का जो ओल्ड पासवर्ड है आपकी ईमेल आईडी पे आई थी वो पासवर्ड भी आप यहाँ पर डाल सकते हैं या फिर आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी आ जाएगी तो आप ओटीपी यहाँ डाल सकते हैं। इसके बाद में आपको यहाँ पर नए पासवर्ड बनाने हैं और कंफर्म नए पासवर्ड आपको यहाँ पर फिल करने हैं और चेंज पासवर्ड पर क्लिक करना है। आप जैसे ही दोस्तों अपना पासवर्ड चेंज कर लोगे तो यहाँ पर आपकी जो आईडी है वो सक्सेसफुल तरीके से यहाँ पर लॉगिन हो जाएगी। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरा जो यूज़र आईडी है वो मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। मेरी यूज़र आईडी यहाँ पर ओपन हो चुकी है और मैं यहाँ पर लॉग आउट पर क्लिक करके मेरी आईडी यहाँ पर मैं लॉग आउट भी कर सकता हूँ। और मेरी यूज़र आईडी में जो मेरा फुल नेम है, मैंने कब यहाँ पर लॉगिन की थी, मेरी प्रोफाइल में यहाँ पर क्लिक करके देख सकता हूँ। तो आप जैसे अपनी आईडी यहाँ पर लॉगिन कर लोगे तो आपकी रिटेल आईडी का जो फर्स्ट डैशबोर्ड है वो आपको कुछ इस प्रकार से दिखाई दे जाएगा। यहाँ पर दोस्तों ये नया पोर्टल है, इसकी वजह से यहाँ पर आपको अभी लिमिटेड सर्विस ही देखने को मिलेगी, पर धीरे धीरे करके यहाँ पर बहुत सारी सर्विसेज को ऐड कर दिया जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक, यानी कि आप इस रिटेल आईडी से इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक में एक सेविंग अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं और साथ ही साथ आप यहीं पर क्लिक करके आप यहाँ पर इंडियन post office की एक सीएसपी के लिए भी आवेदन कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर रिटेल आईडी ले लेते हैं तो यहाँ पर आपको सीएसपी आसानी से मिल सकती है। साथ ही साथ यहाँ पर आप साइड में मेन्यू में देखोगे तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा रिटेल सर्विसेज, यानी रिटेल आईडी की सर्विसेज आप यहाँ पर देखने के लिए रिटेल सर्विसेज पर आपको क्लिक करना है। आप जैसे इस पर क्लिक करोगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ऊपर में दिखाई देगा रिटेल सर्विस के अंदर आप यहाँ पर आधार अपडेट का काम भी कर सकते हैं, यानी कि आधार अपडेट का वर्क भी आप यहाँ पर ले सकते हैं। और साथ ही साथ यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं और भी सर्विस आपको दिखाई दे रही होगी। तो आधार अपडेट यानी आधार की सर्विस लेने के लिए सिंपली हम आधार अपडेट पर क्लिक करेंगे। हम जैसे यहाँ पर आधार अपडेट पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने नेक्स्ट पेज कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर हम रिटेल आईडी ले लेते हैं तो हम कुछ इस प्रकार से आधार का काम यहाँ पर कर सकते हैं। यहाँ पर न्यू एनरोलमेंट कर सकते हैं, जिसके लिए हम फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पर एक भी रुपये लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम यहाँ पर इंडियन सीएसपी की तरफ से ही कमीशन मिल जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बायोमेट्रिक के थ्रू यहाँ पर अपडेट का काम कर सकते हैं, डेमोग्राफिक के थ्रू हम यहाँ पर अपडेट का कार्य कर सकते हैं। और यहाँ पर ये आधार का काम लेने के लिए यहाँ पर नीचे एड्रेस दिखाई दे रहा है, अधिक कॉन्टेक्ट अस का आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है। कॉन्टेक्ट अस पर जो एड्रेस दिखाई दे रहा है इस एड्रेस पर आप कॉन्टेक्ट करके यहाँ पर आधार अपडेट के काम के लिए जानकारी ले सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस video में इतना ही। अगर इस रिटेल आईडी पर और भी सर्विस लाइव की जाती है, यानी कि इस रिटेल आईडी के जो ये पोर्टल है इसको और भी अपडेट किया जाता है और भी सर्विसेज एक्टिव की जाती है, तो इसके ऊपर मैं एक नेक्स्ट video और लेकर आऊँगा। तो दोस्तों आज की video कैसी लगी कमेंट सेक्शन में लिखकर मुझे ज़रूर से बताएं। तो मिलते हैं दोस्तों ऐसे ही किसी नए हेल्पफुल video के साथ में। अभी के लिए जय हिंद, जय भारत।